गुड मॉर्निंग स्टूडेंट नमस्कार सभी बच्चों को आसा करते हैं कि आप सभी बच्चे अच्छे होंगे सवस्थ होंगे तो हम इस महमारी में आप अपनी ओनलाइन वीडियो के माध्यम से गैर बैट के अपनी तयारी अच्छी प्रकार्शे करते होंगे प्यारे बच्चों आपको पता है कि ये जो टेंट के लाश को पास करने के कोशिस करें तो प्यारे बच्चों जितनी मेहनत करोगे उसका फल उतना ही ज़्यादा मीठा होगा तो हमने फैस्ट लेसन जो आपका हमारा जो चल रहा है मैंने कुछ सुरू में बातें बताई थी राष्टरवाद जो हमारे लेसन का नाम है उसमें हमने राष्टरवाद के उदे के बारे में पढ़ा राष्टरवाद की भावना आपको सभी को पता है कि अपने राश्टर के अपने देश के परती जो भावना होती है प्रेम की जो उसी को राश्टरवाद का गया और राश्टरवाद का उदे सबसे पहले आपको फैसलेशन में पड़ा यूरोप मादवीप में हुआ था फ्रांस के अंदर जर्मनी में इस परकार इटली के फैलता गया तो दिरे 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 पूरे विश्व के अंदर राश्टरवाद की भावना अलग-अलग देश बने राश्टर बने अलग-अलग राजधानिया बने एक जूटता आई लोगों के अंदर तो यह सारे विचार राश्टरवाद से उदे हुए उदे हुए हैं यूरोप से हो देवे हैं तो आज हम आगे बढ़ाते हुए जो हमारा सेकिंड लेशन है वो पिछली साल करोना की वज़े से भी बोड ने जो 30% सलेबस जो हमारा कट किया था उसमें वो लेशन सेकिंड लेशन कटा हुआ है तो हम थर्ड लेशन पढ़ेंगे जो हमारे थर्ड लेशन का जो नाम है वो है भारत में राष्ट्रवाद तो प्यारे बच्चों हमने जो पहले लेशन में पढ़ा वो राष्ट्रवाद पढ़ा अब हमारा जो second lesson है सोरी जो तीसरा जो lesson हम पढ़ेंगे अब भारत के अंदर राश्टरवाद के बारे में पढ़ेंगे भारत में राश्टरवाद के बारे में पढ़ेंगे प्यारे बच्चों आप सभी को पता है भारत सद्यों तक कभी मुगलों का गुलाम रहा कभी अंग्रेजों का गुलाम रहा बहुत बलीदान सहास वीरता हमारे करांती कारियों ने संगर्श करके हमें आजादी दिलाने का काम किया एक रास्ट गठित करने का काम किया तो प्यारे बच्चों हमें आजादी 1947 में 1947 में 15 अगस्त को मिल गई थी तो हमारे देश भी 562 रियाइस्तों में बटावा था टुकडों में बटावा था इनको एक जूट करना बड़ा ही कठिन और ऐसंभोग कारिये था हमारे देश के जो ग्रह मंतरी थे उपपरधान मंतरी थे सरी सरदार बलवाई पटेल को ये काम सोपा गया था और उन्होंने बड़ी प्रेम पुरोग भावना से बड़ी समझ से सूझ बूझ से पूरे रास्टर को एक करने का काम किया जो रियाइस्ते जो रजवाडे जो बा रास्टर का निर्मान करने का काम किया था और एक रास्टर की राजधानी के रूप में दिल्ली को बनाया गया था दिल्ली भी कई बार अपने समय के अंदर बार बार राजधानी बनती गई बिछटती गई तो आज अगर वर्तमान में हम जीकर करते हैं तो हमारी देश की र लुटर राश्ट्रवाद Ubliены शहास्वीरत कि गठनाओं का एक जीता जागता उदारनों होता है राश्ट्रवाद एक राश्ट्रवाद, अपने राश्ट्र के पर्ती प्रेम की भावना, रास्ट्रवाद कहलाती है तो प्यारे बच्चों हम भी सबसे पहले अगर हम से कोई पूछता है तो हम सबसे पहले अपने आपको इंडियन कहते हैं भारतिय कहते हैं तो यही हमारी रास्ट्रियता है यही हमारा रास्ट्रवाद है अपने देश के परती सची भावना कोई भी लडाई या जैसे देश की सीमाओं पे सरद पर कुछ होता है तो हमारे अंदर भी राष्ट के परती भावना जागरीत होती है और आज इस महमारी के अंदर भी हमारी एक राष्ट ये भावना है कि एक साथ जूट कर हम इकठा होकर इस महामारी इस खतरनाक बिमारी इस लड़ाई का सामना करें और इसको हराने की कोशिस करें तो प्यारे बच्चों भारत में राष्ट्रवाद का उदे तो भारत के अंदर हम राष्ट्रवाद के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम राश्टरवाद पढ़ते हैं राश्टरवाद होता क्या है तो प्यारे बच्चों राश्टरवाद आपने पहले भी पढ़ा था मैंने आपको बताया भी है राश्टरवाद राश्टरवाद राश्टर के परति प्रेम भावना बलिदान सास का परतिक होता है राश्ट्रवाद दूसरी नंबर पे जो बात आती है हमारी गांदी जी के आरंबी का अंदोल देश का जिकराया है राश्ट्रवाद का भारत का जिकराया है तो भारत में राश्ट्रवाद के जो बाद के बाद जो बात आती है गांदी जी आते हैं गांदी जी आप सभी को पता है हमारे देश के बहुत वृद वैक्ति थे बहुत सासी और निर्बिक थे जिनों ने एक साधारण वैक्ति की तरह लड़ाईयां लड़के संगर्ष करके इंसा के मारक पर चलकर हमारे देश को आजादी दिलाने का काम किया है तो गांधी जी आपको सभी को पता ठारा सो तिरणवे में एक वकालत करने के लिए एक केस लड़ने के लिए देक्षिन अफरीका जाते हैं और 1915 में वापिस लोडते हैं कि साल वो देक्षिन अफरीका में रहने के बाद भारत आते हैं तो 1916 में जिकर किया गया, 1916 में बिहार में चंपारन में किसानों का अंदोलन उन्होंने वहां पे जो चला था लड़ने का काम किया, आहिंसा के मारक पर आहिंसा आप जानते हो बगैर लड़ाई जगडे धरना दे के जलूस निकाल के भूखर ताल करके इन चीजों को अपना के आहिंसा के मारक पर यानि कि हिंसा नहीं करके आहिंसा के मारक के बल पर उन्होंने विजे प्राप्त की थी, तो 1916 में बिहार के अंदर चंपारण जगह है, वहाँ पे आंदोलन चलाया, 1917 में गुजरात के अंदर खेडा मजदूरों का और 1918 में इसी परकार मिल मजदूरों का आंदोलन, 1918 में इन्हों ने चलाया, ये कुछ आंदोलन चलाने का काम किया था गांदी जी ने, 1916 में बिहार के चंपारण जिले में, 1917 में गुजरात के खेडा इलाकों में, और 1918 में एमदाबाद के सूती कपड़ा मिल मजदूरों का आंदोलन चलाया था, तो ये बिहार के अंदर था, ये गुजरात के अंदर ये आंदोलन चलाये गए थे, तो बात करते हैं, तीसरा पॉ ना, इसको हम सत्याग्रा कहते हैं, सत्याग्रा, आगे हम बात करते हैं, रोल्ट एक्ट, प्यारे बच्चों, आपको आठवी कक्ष्या में भी पड़ाओगा, और पहले भी आपने सुनाओगा, रोल्ट एक्ट, ये एक ऐसा काला कानुन था, जो भारतियों के उपर धस्ती थोप दिया गया था, आप सभी बच्चों को पता है, 1914-1918 तक पर्थम विश्यूद लड़ा गया था, तो 1914-1918 जो पर्थम विश्यूद था, तो अंग्रेजों ने भारतियों को कहा कि आप हमारा साथ दें, हम आपको सवतंतर कर देंगे, तो गांधी जी ने इस ऐसे काले कानून ऐसे नियम थोप दिया गए एक रोल्ट एक्ट थोप दिया गया जो बिना बताए बिना कारण बिना दलिल अपिल सीधा उनको एरेस्ट कर लिया जाता था कोई मुकदमा नहीं चलाया जाता था सीधा जेल में डाल दिया जाता था तो एक काला कानून 1919 में रो जलिया वाला बाग उसमें लोगी कठा हुए थे और जनरल डायर ने वहाँ पे नीहत्ति लोगों पर अंदादून गोलियां चलाने का काम किया तो गांदी जी बड़े दुखी हुए इस गटना से इसका विरोध किया तो यह रोल्ट एक्ट काला कानून था वे तो प्यारे बच्वा आपको पता है यह 1919 में आगे हम पढ़ते हैं जलिया वाला बाग अत्याकान यह मैंने आपको बताया है जलिया वाला बाग अत्याकान 13 अप्रेल 1919 बात करते हैं खिलापत कमेटी खिलापत कमेटी का गठन मारच 1919 में किया गया था यह खिलापत कमेटी क्या थी यह तुर्की का एक नेता जो तुर्की का मुसलिम नेता एक धार्मिक नेता था अंग्रेजों ने उसका विरोध किया उसको गती से अटाने का काम किया तो भार कि मुसल्मान उससे नाराज हो गए और उसका विरोध करने के लिए खिलापत अंदोलन अली बंदुवने सोकतली ने इनको चलाने का काम किया बंबई से 1919 में बात करते हैं आगे की ऐसा योग अंदोलन ऐसा योग का क्या रत होता है ऐसा योग कारत होता है सयोग ने करना के हम बात करते हैं चोरी चोराकान की तो ऐसा योग अंदोलन उनीशो बीस में चलाया गया था कब चलाया गया था भी उनीशो बीस में और पांच फरिवरी उनीशो पाईस को हमारा वरत्मान उत्तर परदेश के गोरकपूर जिले में जो जहां से गोरकपूर जिले से जहां पे पुलिस चोकी थी तो वहां उस ऐसा योग आंदोलन की भीड ने उनके पुलिस चोकी को आग लगा दी जिसमें 21 पुलिस वाड़े जिंदा जल गए थी इस गटना से दुखी होकर गांदी जी ने 5 फरवरी 1922 को ऐसा योग आंदोलन वापिस ले लिया था तो बड़े नेत इससे नाराज हुए थे जनता गांदी जी से भी नाराज होगी कि आंदोलन वापिस क्यों लिया लेकिन गांदी जी ने ये कहा कि इस आंदोलन में आइंसा के माध्यम पर हम चल रहे थे लेकिन इसमें इंसा परवे से कर चुकी है इनी कारणों का हवाला देते हुए गांद सामन कमिशन को हम आपको मैं पता देता हूं सायमन कमिशन को एक सवेत कमिशन भी बोला जाता है वाइट कमिशन कूंकि इसमें सभी जो काम भी सभेड आयों तो 1928 में साइमन कमिशन आया था ये 1909 या 1919 का जो हमारे कानून अमपरतो है थोपे गए थे उनको देखने के लिए कि वो कानून लागू है या नहीं है उनका क्या प्रिणाम है तो अंग्रेज सरकार ने बेजे थे ये तो इनका विरोध करने का काम किया भारतियों ने इनका जो स्वागत किया वो गो बैक नारे से किया गो बैक साइमन कमिशन गो बैक वापिस जाओ भारतियों ने इस जिसका विरोध किया तो इसका जो विरोध करने में एहम रोल अदा किया लालालाज पत्राए ने जो गरमदल के नेता थे 1928 में उनके उपर लाहोर के अंदर उसमें लाठियां बरसाई गई जिससे लालालाज पत्राय की मृत्व हो जाती है और उस मृत्व का बदला लेने के लिए हमारे जो तीन क्रांतिकारी वैसे तो बहुत सारे क्रांतिकारी थे तीन क्रांतिकारी जिनमें सहीदे आ तो ये 1928 साइमन कमेशन जो भारत में आया था भारतियों ने इनका विरोध किया था लाला लाज पत्राये की मृत्यू हो जाती है उसका बदला लेने के लिए अमारे करांतिकारियों ने एसमली में बंफैगा उनको फासी दी गई तो 1928 साइमन कमेशन का ये मैतो है अगर हम ब पंडित जवाला नेरु के नेत्रितहों में अमेंगी पूरण सविदान है हमें पूर्ण सामराज्य चाहिए यह लाहोर में मनाया गया था इसमें पास किया गया था 1930 में मनाया गया था 26 जनवरी 1930 को तो 1939 में ये पूर्ण सवराजय का परस्ताव लाहुर में पास हुआ था पंडित नहरु के नेतरितों में बात करते हैं हम परतम सवतंतरता दिवस 26 जनवरी 1930 को 26 जनवरी 1930 तो ये पर्थम सवतंतरता दिवस मनाया गया था बच्चों 26 जनवरी 1930 को और 26 जनवरी के दिन को याद रखने के लिए हमारे देश का जो सविदान है हमारे देश का जो गनतंतर हमारे देश को बनाया गया वो 26 जनवरी को लागू किया गया था क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे जो देश का सविदान 26 नवंबर को बनके तयार हो गया था अंगिकार अपना लिया गया था 26 नवंबर 1949 को इसको अपना लिया गया था लेकिन लागू 26 जनवरी 1950 को किया था क्योंकि 26 जनवरी को हमारे देश ने पहला सवतंतरता दिवसे मनाया था आगे हैं नमक यात्रा अंग्रेजों ने नमक के उपर कानून बना दिया था एक अधिकार कानून नमक कानून जिसको कहते हैं कि अंग्रेज लोग ही नमक बनाएंगे कंपनी बनाएगी और कोई भी नमक नहीं बनाएगा तो गांधी जी ने एकी बात कही थे कि नमक ये एक सादा ये एक सभी गरों में यूज होने वाड़ा एक पदार्त है आम लोगों की जरूरत है निवारिये इस पे कानून मत बना लेकिन अंग्रेजों ने बात नहीं मानी तो अंग्रेजों ने इस पे कानून बना दिया तो गांधी जी ने इसका विरोध किया दांडी मार्च यातरा निकाली एमदाबाद सावरमती नदी से और ये दांडी गुजराज समुदरी तट पर पहुंचे बारा मारच 1930 को इन्होंने स्टार्ट करने का काम किया अपरेल 1930 को ये दांडी पहुंचे थे अपनी लगबग 24 दिन की यातरा में 240 किलोमेंटर की दाने का काम करेंगे आगे आता है सवीने आउगया अंतोलन बारा मारत 1930 12 मारत 1930 बारा मारत 1930 को सवीने आउगया अंतोलन स्टार्ट हो जाता है नमक कानून में ये रहता अज्या अ différence हमंग्रेजों का कोई भी कानून नहीं मानेंगे हम जो कानून बनाएंगे उनका विरोध करेंगे उनको तोड़ने का काम करेंगे आगे हैं दलित इसको हम दमित वरग भी कह सकते हैं दलित वरग एसोशियन दलित आप जानते हो बाबा साहिब अम्बेटकर को जो दलित का मशिया कहलाता है जिनोंने नीची जातियों को उचा के लिए यह काम किया गया तो प्यारे बच्चों आज हमने थर्ड लेसन की कुछ में तपुन बाते पढ़ने का काम किया अच्छी परकार से आपको यह समझ में आया होगा धन्यवाद